नमस्कार दोस्तों, आज हमारी चर्चा का विषय है ब्लैक फंगस। अब आप सोच रहे होंगे कि ये ब्लैक फंगस क्या है। चलिए हम आपको इसके बारे में विस्तार से बताते हैं। पहले ही संपूर्ण भारत कोरोना वायरस महामारी से जूझ रहा है और इतने में ही एक नई बीमारी जिसका नाम ब्लैक फंगस है देखने को मिली है। वैज्ञानिकों की भाषा में इसे म्यूकोर माइक्रोसिस कहा जाता है। इस बीमारी की संख्या ज़्यादातर कोरोनाग्रस्त मरीजों में देखने को मिल रही है। यह एक बहुत खतरनाक और जानलेवा बीमारी है। डॉक्टरों की माने तो ब्लैक फंगस बीमारी से ग्रस्त मरीज की बचने की उम्मीद लगभग 40 से 50 प्रतिशत तक ही होती है। आइए जानते हैं डॉक्टर्स ने ब्लैक फंगस के बारे में क्या बताया। दरअसल ब्लैक फंगस उन्हीं लोगों पर अटैक कर पाता है जिनकी इम्यूनिटी कमज़ोर होती है। चूँकि डायबिटीज मरीज स्टेरॉयड का इस्तेमाल करते हैं, इसलिए उनकी इम्यूनिटी लेवल कम हो जाती है। इस कारण ब्लैक फंगस को उन्हें अपना शिकार बनाने का मौका मिल जाता है। अगर हम ब्लैक फंगस के केसेस के बारे में बात करें तो कोरोना मरीजों में ब्लैक फंगस के केस बढ़ने लगे हैं। देश में बुधवार तक करीब 5500 लोगों में ब्लैक फंगस के संक्रमण की पहचान हो चुकी थी। इस कारण 126 लोगों की मौत भी हो चुकी है। यही वजह है कि देश का स्वास्थ्य महकमा काफ़ी सतर्क हो गया है और आम लोगों को जागरूक करने में जुटा गया है। इसी क्रम में देश के जान, जाने माने चिकित्सा विशेषज्ञों ने आज इस पर विस्तार से बात की है। एम्स के डायरेक्टर डॉक्टर रणदीप गुलेरिया और मशहूर अस्पताल मेदांता के चेयरमैन डॉक्टर नरेश त्रेहन ने ब्लैक फंगस यानी म्यूकर माइकोसिस को लेकर विस्तार से बात की है। डायबिटीज़ मरीज अगर आप हैं तो सतर्क हो जाइए। डॉक्टर गुलेरिया और डॉक्टर त्रेहन ने ऑनलाइन बातचीत में कहा है कि जिन लोगों को डायबिटीज़ है और वो कोरोना वायरस से संक्रमित हो गए हैं, उन पर ब्लैक फंगस के आक्रमण का खतरा बहुत ज़्यादा होता है। उनका कहना है कि दरअसल ब्लैक फंगस उन्हीं लोगों पर अटैक कर पाता है जिनकी इम्यूनिटी कमज़ोर होती है। चूँकि डायबिटीज़ मरीज स्टेरॉयड का इस्तेमाल करते हैं, इसलिए उनकी इम्यूनिटी लेवल काफ़ी कम हो जाती है। इस कारण ब्लैक फंगस को उन्हें अपना शिकार बनाने का मौका मिल जाता है। दोनों एक्सपर्ट ने इस संबंध में बहुत महत्वपूर्ण जानकारियाँ दी, जिन्हें आपको गंभीरता से समझना चाहिए। आइए जानते हैं किसे कहते हैं ब्लैक फंगस का खतरा और किस किस को हो सकता है। डॉक्टर नरेश त्रेहन के अनुसार डायबिटीज़ मरीज को जिनका कैंसर का इलाज हो रहा है और ट्रांसप्लांट करवाने वालों को पर भी ब्लैक फंगस के संक्रमण होने का खतरा रहता है। उन्होंने कहा कि ब्लैक फंगस वातावरण में मौजूद है, खासकर मिट्टी में इसकी मौजूदगी ज़्यादा होती है। स्वस्थ और मजबूत इम्यूनिटी वाले लोगों पर यह अटैक नहीं कर पाता। डॉक्टर गुलेरिया ने भी ब्लैक फंगस के प्रति सतर्क करते हुए कहा कि जिन मरीजों को शुरुआत में ही स्टेरॉयड दिए गए हैं, उनमें ब्लैक फंगस का संक्रमण हो सकता है। स्टेरॉयड की बहुत ज़्यादा डोज दिए जाने पर भी मरीज को ब्लैक फंगस होने का खतरा बढ़ जाता है। ऐसे लोगों के खून में मिठास की मात्रा बढ़ जाती है, जो हाई ब्लड शुगर के रूप में सामने आता है। अगर लंबे वक्त तक स्टेरॉयड दिए जाएं तो भी लोग ब्लैक फंगस की चपेट में आ सकते हैं। उन्होंने कहा कि कुछ दवाइयाँ भी बहुत सावधानी से देनी चाहिए ताकि वो भी फंगल इन्फेक्शन का कारण बन सकती हैं, क्योंकि ये दवाइयाँ इम्यूनिटी सिस्टम को कमज़ोर करती हैं। वहीं डॉक्टर नरेश त्रेहन ने कहा कि बिना डॉक्टरी सलाह के स्टेरॉयड लेना काफ़ी खतरनाक हो सकता है। उन्होंने कहा कि स्टेरॉयड बिल्कुल उचित मात्रा में लें और कम से कम समय तक लें, लेकिन ब्लड शुगर कंट्रोल में नहीं है तो डॉक्टर से बिना पूछे स्टेरॉयड लेना नहीं छोड़ें। क्या रोकथाम हो सकते हैं इसके, कि नहीं बहुत ज़्यादा सतर्क होने की ज़रूरत है। डॉक्टर त्रेहन ने कहा कि हम इस बीमारी को जितनी जल्दी पहचानेंगे इसका इलाज उतना ही सफल होगा। वहीं गुलेरिया जी ने कहा कि ब्लैक फंगस की रोकथाम के लिए तीन चीज़ें बहुत महत्वपूर्ण हैं। पहला, शुगर कंट्रोल बहुत अच्छा होना चाहिए। दूसरा, हमें स्टेरॉयड कब देने हैं इसके लिए सावधान रहना चाहिए। और तीसरा, स्टेरॉयड की हल्की या मध्यम डोज देनी चाहिए। शुगर कंट्रोल के दौरान खून में चीनी की मात्रा बढ़ने नहीं दें। जो लोग डायबिटिक हैं उन्हें अपने ब्लड शुगर को नियंत्रित रखने का अतिरिक्त प्रयास करना चाहिए। जो डायबिटिक नहीं है लेकिन नियमित तौर पर स्टेरॉयड ले रहे हैं उन्हें अपना ब्लड शुगर हमेशा चेक करते रहना चाहिए। स्टेरॉयड गाइडलाइंस का सख्त पालन हमें स्टेरॉयड देने से लेकर गाइडलाइंस जारी किया है, उसी के मुताबिक स्टेरॉयड दिया जाए। स्टेरॉयड के बेजा इस्तेमाल से परहेज करना चाहिए। स्टेरॉयड देने से बचें। अगर ज़रूरत पड़े तो कम डोज दें, ना कि बहुत ज़्यादा। इस तरह की दूसरी दवाइयाँ भी तभी दी जाएं जब बहुत ज़रूरी हो। कैसे समझें कि ब्लैक फंगस ने अटैक कर दिया है, क्या लक्षण हो सकते हैं, आइए जानते हैं। अगर आपको नाक में दिक्कत महसूस हो रहा हो, अगर आपको सिर दर्द हो रहा हो, चेहरे के एक हिस्से में दर्द महसूस हो या वो सूज जाए, चेहरा सुन्न पड़ रहा हो, चेहरे का रंग बदल रहा हो, पलकें सूजने लगी हों, दांत भी हिलने लगा हो, तो आप समझ लें कि ब्लैक फंगस ने आप पे अटैक कर दिया है। अगर ब्लैक फंगस ने आपके फेफड़ों पर आक्रमण कर दिया है तो ये लक्षण दिखेंगे: बुखार, सांस लेने में दिक्कत, कफ, खंखारते वक्त खून आना, सीने में दर्द, धुंधला दिखाई पड़ने लगे तो आप ये समझ लें कि आपके ऊपर ब्लैक फंगस ने अटैक कर दिया है। ये लक्षण दिखो तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। दवाइयों से भी इसका इलाज हो जाता है। कुछ मौक़ों पर सर्जरी भी करनी पड़ती है। इसलिए आपको डायबिटीज़ है और कोरोना से संक्रमित हुए हैं तो अपना ब्लड शुगर नियमित तौर पर चेक करते रहें और शुगर की दवाई बिल्कुल संभल करें। कितना खतरनाक है, क्या इलाज, आइए जानते हैं। डॉक्टर त्रेहन ने कहा, यह नाक या मुंह के जरिए शरीर में प्रवेश करता है। दूसरे चरण में यह आंख को प्रभावित करता है और तीसरे चरण में यह दिमाग पर अटैक करता है। चार से छह हफ्ते तक दवाइयाँ लेनी पड़ती हैं। गंभीर मामलों में तीन तीन महीने तक इलाज चलता है। आइए जानते हैं कि आपको ब्लैक फंगस में किन अफवाहों से बच के रहना है।
कुछ भी कच्चा खाने से फंगल इन्फेक्शन हो रहा है, ये सरासर गलत है। जहाँ तक लाए गए सिलेंडर से कोरोना मरीज को ऑक्सीजन सपोर्ट देने के कारण ये ब्लैक फंगस फैल रहा है, ये भी खबर सरासर गलत है। किसी खास स्थान पर ही हो रहा है। हकीकत यह है कि होम आइसोलेशन में रह रहे कोरोना मरीज में फंगल इन्फेक्शन देखा जा रहा है, ये भी गलत है। ध्यान रहे, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने भी गुरुवार को ब्लैक फंगस के बढ़ते खतरे को लेकर चिंता जताई है। उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, ब्लैक फंगस के केस देश में जगह-जगह आ रहे हैं। सरकार और विशेषज्ञों के माध्यम से भी संबंधित जानकारियां दी जा रही हैं। इसकी दवाई के उत्पादन को बढ़ाने के प्रयास भी किए जा रहे हैं। सबसे बड़ी बात यह है दोस्तों कि आपको सतर्क रहना है, घर पे आपको सतर्कता बनाए रखनी है। अगर कोई पेशेंट जो है वो कोरोना पॉजिटिव है तो उसको बहुत ज़्यादा संभाल के रखने की ज़रूरत है। अगर आपके घर में कोई शुगर का पेशेंट है तो उसको बहुत ज़्यादा संभाल के रखने की ज़रूरत है, क्योंकि जैसा कि हमने आपको बताया कि ब्लैक फंगस डायबिटीज़ मरीजों पर ही अटैक कर रहा है, क्योंकि वो स्टेरॉयड इस्तेमाल करते हैं।